Hello guys, a very warm welcome. इससे पहले हम क्लास कर चुके हैं केमिकल की, ठीक है। तो उसमें हमने आयनिक बॉन्ड और आपका कोवेलेंट बॉन्ड देख लिया था, उसी के साथ साथ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बॉन्ड भी हमने देख लिया था। तो अगर आप डायरेक्ट इस क्लास पर जंप किए हो तो आपको इससे पिछली क्लास देखनी पड़ेगी, तभी आपको ये क्लास समझ में आने वाली है। इसके बाद आपको एक notification था, आपके लिए एक नोटिस था कि 15 जनवरी को मैं लाइव आने वाला हूँ, जिसमें मैं आपके सीएसआईआर से रिलेटेड जितने भी डाउट हैं वे सब क्लियर करने वाला हूँ। तो आप मुझे 15 जनवरी को ज्वाइन कर सकते हो, मेरे साथ अपने डाउट्स रख सकते हो। उसके लिए आपको मुझे व्हाट्सअप पे अपना नंबर सेंड करना पड़ेगा, जिससे मैं आपको उस क्लास का लिंक सेंड कर सकूं। तो इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। कल हमने पढ़ लिया था अपना कि हमारा एटम क्या होता है, इसके बाद मास देख लिया था, मास की यूनिट, मॉलिक्यूलर, मॉलिक्यूल क्या होते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देख ली थी डिफरेंट डिफरेंट एटम की। इसके बाद हमने मालूम किया था कि केमिकल बॉन्ड क्यों बनते हैं। फिर हमने एक ओवरऑल चार्ट देखा था कि कितने प्रकार के हमारे बॉन्ड होते हैं, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कौन से होते हैं, वीक बॉन्ड कौन से होते हैं। हमने पढ़ा था कि बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होती है। इसके बाद हमने प्रोटीन के अंदर बॉन्ड देखे थे कि आपका प्रोटीन के अंदर कौन-कौन से बॉन्ड पाए जाते हैं। फिर हमने न्यूक्लिक एसिड के बाद बात करी थी, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, हमने ये सब पढ़ लिया था। हमने देखा था कि आयनिक बॉन्ड किसको बोलते हैं और हमने इसको बहुत डिटेल में पढ़ा था, ठीक है। इसके बाद हमने देखा था कि आयनिक बॉन्ड का फॉर्मेशन किस प्रकार से हो रहा है, इस पर पॉजिटिव चार्ज कहाँ से आया, इस पर निगेटिव चार्ज हमारा कहाँ से आया, ठीक है। डायलैक्टिकल कांस्टेंट देख लिया था हमने डिटेल में। फिर इसके बाद हमने देख लिया था कि force and energy of ionic bond, ionic bond में कितनी फोर्स होती है, कितनी एनर्जी होती है, तो इन सब के ऊपर हमने बात कर ली थी। कोवेलेंट बॉन्ड हमने पढ़ लिया था, हमने देखा था कोवेलेंट बॉन्ड के दो टाइप होते हैं, एक पोलर कोवेलेंट, एक non polar covalent. Polar covalent में आपका अनइक्वल पेयरिंग होती थी, जबकि आपका जो नॉन पोलर कोवेलेंट है वो इन बिटवीन यानी कि मिडल में बनते थे और उसमें इक्वल पेयरिंग, इक्वल शेयरिंग आपकी होती थी। आयनिक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होता था, बट कोवेलेंट बॉन्ड में आपका इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। तो आपको इस बात को याद रखना है। एक बार दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, आयनिक बॉन्ड जो होता है आपका, उसमें आपकी इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होता है, जबकि जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है उसमें इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होती है, ठीक है। इसके बाद हमने देख लिया था सिग्मा बॉन्ड क्या होता है, पाई बॉन्ड क्या होता है और किस प्रकार से भी single bond, double bond, triple bond में हेल्प करते हैं। बॉन्ड लेंथ देख ली थी हमने कि बॉन्ड लेंथ का कोवेलेंट बॉन्ड पे क्या असर पड़ता है, ठीक है।
हमने इसकी देखा था कि इसको किस प्रकार से टैकल करना है अगर आपके एग्जाम एग्जाम में इससे रिलेटेड आ जाए तो, ठीक है। आगे बढ़ते फिर हमने मेटलिक बॉन्ड देखी थी कि आपका कोई भी एटम अगर अपने चारों तरफ से बॉन्डिंग करना स्टार्ट कर दे तो ये केवल आपको मेटलिक बॉन्डिंग में मिलता है, जिसके कारण उसको सी ऑफ इलेक्ट्रॉन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसके बाद हमने बात करी थी थोड़ी सी कि मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन क्या होते हैं। आज बेसिकली हम यहीं से बात करने वाले हैं कि मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन क्या होते हैं। अब तक हमने देखा था कि जो आपके एटम होते हैं, एटम एटम के बीच बॉन्डिंग होती, और जो एटम एटम के बीच बॉन्डिंग होती वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। बट मॉलिक्यूलर के अंदर जो मॉलिक्यूल होते हैं, मैंने आपको बताया था कि एटम प्लस एटम मिलकर मॉलिक्यूल बनाते हैं। दो हो सकते, जो आपके एटम है वो दो हो सकते हैं या फिर दो से ज़्यादा हो सकते हैं। डिफरेंट टाइप के एलिमेंट्स हो सकते हैं और एक ही टाइप के एलिमेंट हो सकते हैं, जैसे ओ टू, एन टू या फिर आपका वाटर एच टू ओ या फिर आपका कार्बन डाइऑक्साइड। तो कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ये डिफरेंट टाइप के एलिमेंट हैं, बट इन्होंने एक मॉलिक्यूल बनाया। जबकि आपके ओ टू, एन टू ये एक ही टाइप के एलिमेंट, एक ही टाइप के एटम है और इन्होंने मिलकर के एक मॉलिक्यूल बनाया जिसको ऑक्सीजन बोल देते हैं। तो आज बेसिकली हम इसी मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन से चलने वाले हैं। इसी मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन पर बात करेंगे कि ये किस प्रकार से बॉन्डिंग में हेल्प करता है और बायोलॉजिकल सिस्टम में मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन कहाँ-कहाँ पाया जाता है। तो आज इन सब के ऊपर चर्चा होने वाली है। लेक्चर इंटरेस्टिंग होने वाला है, थोड़ा लेक्चर लेंदी रहेगा क्योंकि मैंने ऑल ओवर, चाहे आपका गेट हो, आईसीआर हो, डीवीटी हो, आईसीएमआर हो, सीएसआईआर हो, सब कुछ सम अप करने की कोशिश की है। सीएसआईआर में इससे बाहर कुछ नहीं जाता जितना मैंने केमिकल बॉन्डिंग आपको पढ़ा दी है। आपको ज़रूरत है तो रिवीजन की, रिकॉल की। रिवीजन कैसे होगा, जो इसकी पीडीएफ है वो आपको हमारे चैनल पे मिलेगी, जो टेलीग्राम चैनल है उस पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर जा कर के आप टेलीग्राम से इसकी पीडीएफ जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आप डाउनलोड कर सकते हो, उससे आप रिवीजन कर सकते हो। और रिवीजन करने के बाद पीडीएफ बंद, रिवीजन हो गया आपका। फिर आपको करना है रिकॉलिंग। रिकॉलिंग मतलब बिना किसी पीडीएफ के थ्रू, यानी कि आप कहीं पर बैठ जाओ एकांत में या फिर कुछ काम कर रहा हो और मन मन में उस टॉपिक के बारे में सोचना, तो वो होता है रिकॉलिंग। रिवीजन आप जब करते हो तो किसी चीज़ में से देख के पढ़ते हो, किताब में से, पीडीएफ में से, वो होता है रिवीजन। रिकॉल होता है विद आउट, मतलब किसी किताब से नहीं, किसी पीडीएफ से नहीं, आपको डायरेक्ट ऐसे ही पढ़ना है, मतलब याद करना, वो रिकॉल करना है कि हमने क्या पढ़ा।
तो आपके लिए रिवीजन और रिकॉल बहुत ज़रूरी है। और जो CSIR से रिलेटेड जितनी भी अफवाहें फैल रही हैं कि पेपर बहुत इस बार डेप्थ में जाने वाला है और पेपर जब होगा अभी एग्जाम, देखो अभी तक CSIR net life science से रिलेटेड कोई notification नहीं आया, ठीक है ना। एग्ज़ाम तीन बार होंगे या दो बार होंगे या एक बार होंगे। CSIR ने पहले भी notification दिया था कि साल में तीन बार वे एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएंगे, बट ऐसा नहीं हुआ। और इस बार भी वे तीन बार को ही बोल रहे हैं, बट अगर तीन बार कराना होता उनको तो वो अब तक जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो निकाल चुके होते, ठीक है। क्योंकि देखो अगर CSIR का notification मतलब एप्लीकेशन अगर आपकी निकल गई, एप्लीकेशन फॉर्म निकल गए, तो क्या है कि वो कम से कम दो मंथ का टाइम देता है आपको, ठीक है। जनवरी चल रहा है आपका, फरवरी, और मेरे ख्याल से जो एप्लीकेशन फॉर्म आएंगे वो फरवरी या मार्च में आने वाले हैं, जनवरी में तो आने से रहे, जनवरी में फॉर्म नहीं आते। अगर मान लो आपके मार्च में आए तो दो महीने का टाइम टाइम लेगा, अप्रैल मई, ठीक है। और हो सकता है कि थोड़ा डिले करे क्योंकि CSIR हो, गेट हो, इनमें थोड़े नखरे रहते हैं जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है, जो जो NTA है, ठीक है। तो अभी आपका, आपको किसी भी अफवाह पर नहीं जाना। अगर कोई भी CSIR से रिलेटेड notification आता है तो आप चैनल को subscribe कर लो अगर आपने अभी तक नहीं किया तो। तो सबसे पहले आपके पास खबर पहुंचने वाली है, ठीक है। वो खबर मैं पहुंचाऊंगा आपको, चाहे CSIR से रिलेटेड कुछ भी खबर हो, छोटे से छोटा notification हो, बड़े से बड़ा notification हो, उसकी खबर मैं आपको देने वाला हूँ। तो बैक होते हैं अपने टॉपिक पे, और आज का हमारा टॉपिक है मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन। जैसे कि इसका नाम सजेस्ट कर रहा है कि जो हमारी बॉन्डिंग होनी है वो मॉलिक्यूलर के बीच में होगी। जो हमारा बॉन्ड बनेगा, बॉन्ड फॉर्मेशन होगा, वो मॉलिक्यूल के बीच में बनेगा, ठीक है। तो देख लेते हैं कि जो मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन होती है वो वीक बॉन्ड होती है, ठीक है। वो जो इंटरलेशन होता है वो वीक बॉन्ड का होता है, और जो इंटरेक्शन होता है वो नॉन बॉन्डेड एटम के बीच में होता है। ये सब आपको पता है, मैंने अपनी पिछली क्लास में बता दिया है। जो मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन होता है वो रिपल्सिव भी हो सकता है और अट्रैक्टिव भी होता है। रिपल्सिव और अट्रैक्टिव क्या होता है कि जब बॉन्ड आपस में अट्रैक्ट हो जाए, बॉन्डिंग बना लें, ठीक है, यानी कि एक दूसरे की ओर आकर्षित हो, उसको बोलते हैं अट्रैक्टिव। और अगर वे एक दूसरे से दूर चले जाएं तो उसको बोलते हैं रिपल्सिव। बात करेंगे हम किस में अट्रैक्टिव और किस में रिपल्सिव बॉन्ड पाया जाता है। इससे रिलेटेड आपका CSIR NET life science में एक क्वेश्चन बन चुका है चार नंबर का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और, और देख लेते हैं। तो आज बात करेंगे हम हाइड्रोजन बॉन्डिंग की। हाइड्रोजन बॉन्डिंग एक्चुअली आपका इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपके बायोलॉजिकल सिस्टम में जितनी भी सेकेंडरी स्ट्रक्चर होती हैं, चाहे वो प्रोटीन की हो, न्यूक्लिक एसिड की हो, लिपिड हो, विटामिन्स हो या फिर कार्बोहाइड्रेट्स हो, उन सब में हेल्प करता है, ठीक है। मोस्टली आपका जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है वो प्रोटीन में, जब हम प्रोटीन पढ़ेंगे और जब हम उसके सेकेंडरी स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो हम देखेंगे जो आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग है वो प्रोटीन को स्टेबलाइज कर रहा है, ठीक है ना, होल्ड करके रख रहा है प्रोटीन को। तो आज का हमारा यही हाइड्रोजन बॉन्डिंग हम पढ़ने वाले हैं। हाइड्रोजन बॉन्डिंग से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो व्हाट इज हाइड्रोजन बॉन्डिंग, अब थोड़ा कार्टून टाइप का है, बबलू और डब्लू अब हमारे दो कैरेक्टर हमने पकड़ लिए हैं और इन दो कैरेक्टर को ही हम अब लेकर के चलेंगे। तो एक बोलता है कि it, it takes a long time to boil water because it require a lots of energy to break hydrogen bond in water. तो मैंने कहा था आपको कि जब बॉन्ड का, जब हम बॉन्ड को तोड़ते हैं, जब बॉन्ड का ब्रेकडाउन होता है, तब उसको एनर्जी चाहिए होती है, वो नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है। Non spontaneous, spontaneous, enthalpy, entropy, इन सब की बात हम थर्म-, थर्मोडायनेमिक्स में करने वाले हैं, तो डोंट वरी, ठीक है। जहाँ पर अगर इसका कॉन्सेप्ट आएगा तो मैं वहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा। तो याद रखना कि आपका जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है जब वो ब्रेक होता है तो उसके लिए भी आपको काफ़ी सारी एनर्जी की ज़रूरत होती है, ऑलमोस्ट 20 किलो कैलोरी की, ठीक है ना, ऑलमोस्ट। मैंने आपको बॉन्ड स्ट्रेंथ बता दी थी कि किसकी कितनी है, ठीक है, क्योंकि आपका पूछ लिया जाता है, इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछ लिया जाता है या फिर आपका डिक्रीजिंग ऑर्डर पूछ लिया जाता है। सबसे ज़्यादा आपकी जो बायोलॉजिकल सिस्टम में बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है वो होती है कोवेलेंट की, जबकि जो सबसे कम बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है वो होती है वंडरवाल फोर्स की। तो ये बात याद रखना आप, ठीक है। इसके बाद क्या होता है कि hydrogen bonding is a strong, देखो यहाँ पर बात करिए intermolecule, intermolecular interaction between a hydrogen atom bound to O, N और एफ एंड लोन पेयर। कहने का मतलब क्या है, देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के दो टाइप होते हैं, वैसा हम आगे पढ़ेंगे। एक होता है इंट्रा, एक होता है इंटर। जो इंट्रा होता है, इंट्रा होता है वो इन बिटवीन होता है, यानी कि किसी, अ, दो सेम मॉलिक्यूल के बीच में होता है। जबकि जो आपका इंटर होता है, इंटर मतलब किसी दो अलग-अलग एलिमेंट के बीच में। एग्जाम्पल देखेंगे हम बाद में, ठीक है। तो जो आपका ये देखो, जैसे ये मान लो एच टू ओ है, ठीक है ना, वाटर है हमारा, एच टू ओ है, तो इसको बोलेंगे आपका इंटरमोलिकुलर इंटरेक्शन।
ये भी आपका एक प्रकार से इंटरमोलिकुलर इंटरेक्शन है। तो इसके एग्जाम्पल पर हम चलेंगे तो बात करते हैं आइए कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमारा बेसिकली होता क्या है। अभी तक हम बेस बना करके चल रहे थे, ठीक है। तो एक बार थियरी पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर हम डायग्राम पे चलेंगे कि hydrogen bonding is a primarily electrostatic force, यानी इसमें एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स लगता है of attraction between a hydrogen atom which is covalently bound to a more electronegative donor atom और group and another electronegative atom wearing a lone pair of electron, the hydrogen bond acceptor. अब मुझे पता है आपकी समझ में कुछ नहीं आया होगा, बट अब हमने थ्योरी पढ़ ली, अब हम इसे लाइन बाय लाइन समझते हैं कि इसका मतलब क्या था। कि देखो भाई, अब हम इसको हम समझते हैं कि जो आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग है उसके लिए क्या-क्या चीज़ ज़रूरी है। तो एक तो आपका एक ऐसा एटम होना चाहिए जो आपका हाइड्रोजन डोनर की तरह काम करे, ठीक है ना। एक ऐसा एटम होना चाहिए जो हाइड्रोजन डोनर की तरह काम करे, और एक ऐसा एटम होना चाहिए कि जो आपका हाइड्रोजन एक्सेप्टर की तरह काम करे, ठीक है ना। तो एक कंडीशन आपकी ये हो गई। इसके बाद दूसरा क्या है कि आपकी डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होनी चाहिए, ठीक है ना, यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़रूरी होनी चाहिए। जो आपका एटम है वो एटम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उसकी होनी चाहिए। अब समझते हैं क्या बोल रहा हूँ मैं कि मान लो ये आपके दो एटम थे, कोई भी दो एटम है, ठीक है, इनके बीच में हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन एक प्रकार से इंटरब्रिज का काम करता है, ठीक है। इसमें जो होता है टेन परसेंट आपका कोवेलेंट बॉन्ड काम करता है और नब्बे परसेंट आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन होता है या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड काम करता है। तो मेन बात आपको ये दो ही रखनी है कि नब्बे परसेंट आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड होता है जबकि टेन परसेंट कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है। अब होता कैसा है कि ये मान लो कोई एक्सेप्टर एटम है, ये आपका डोनर एटम है। अब इन पर चार्ज होता है पार्सल पॉजिटिव और पार्सल निगेटिव, ठीक है। हाइड्रोजन, अब कैसा ये पार्सल पॉजिटिव और पार्सल निगेटिव कैसा आया कि ये एटम इसके, इसकी, इसमें है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर किसी एटम के अंदर है तो वो कहेगा कि वो किसी भी इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचेगा। तो इसने इस हाइड्रोजन से एक एटम, सॉरी, इस हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करी, तो इसके जो, अ, टॉप था, जो इसका सिर था, उसके ऊपर पार्सल निगेटिव आ गया क्योंकि ये एक्सेप्टर की तरह इसने काम किया। अब यहाँ पर क्या है कि जो हाइड्रोजन था उसने डोनेट किया तो उस पर पार्सल पॉजिटिव आ गया, ठीक है। ये बात हमने पहली क्लास में अपनी पढ़ी है कि इसने यहाँ से, इस एटम ने यहाँ से इस हाइड्रोजन से कोई इलेक्ट्रॉन अपनी ओर खींचा तो इस पर पार्सल निगेटिव आ गया, और इससे इस, इसने जो दिया तो इस पर पॉजिटिव आ गया क्योंकि ये करोड़पति निकला।
अब क्या होगा कि जो अब ये पॉजिटिव हो गया, अब दूसरा एटम के पास फिर इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, यानी कि दूसरा एटम भी हमारा इलेक्ट्रोनिगेटिव होना चाहिए, ठीक है ना। अब धीरे से इसके ये क्या करेगा, ये इस हाइड्रोजन से बॉन्डिंग कर लेगा आराम से, ठीक है नहीं। तो आपको बस यही ध्यान रखना है, क्योंकि इस पर चार्ज निगेटिव है और इस पर चार्ज पॉजिटिव है, तो ये अब आराम से पार्सल, पार्सल चार्ज है, ठीक है, इस बात को आपको याद रखना है। तो ये अब आराम से अपना इंटरेक्शन कर लेंगे। तो बेसिकली बॉन्ड कहाँ पर बनना है, बॉन्ड इसके बीच में और इसके बीच में बनना है, यानी कि इस एटम के बीच में और इस एटम के बीच में बनना है। ये हाइड्रोजन एक आपका इंटरब्रिज की तरह कार्य कर रहा है। तो अब हम कह सकते हैं कि जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो किन्हीं दो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी एटम के बीच में बनता है। पहली बात इंपॉर्टेंट है, हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है वो किन्हीं दो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी एटम के बीच में बनता है, ये बन रहा है। हाइड्रोजन एक प्रकार से इंटरब्रिज की तरह काम करता है, ठीक है नहीं। हाइड्रोजन ही क्यों, क्योंकि हाइड्रोजन स्मॉल है, ठीक है ना। तो आपको जो बात थी इसमें वो मैंने बता दी। आपको जो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी एटम होते हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर 9, ऑक्सीजन का 8 और नाइट्रोजन का आपका कितना, 7। कार्बन का मैंने आपको बताया था एटॉमिक नंबर 6। अब इनकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कितनी होती है, आपने अगर याद की तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फ्लोरीन की आपकी 4 होती है, ऑक्सीजन की आपकी 3.5 होती है, नाइट्रोजन की 3 होती है, कार्बन की 2.5 और हाइड्रोजन की आपकी 2.1, मैंने आपको बता रखा है, ठीक है ना। तो अब स्टार्टिंग से देखते हैं इसको, अब आपकी समझ में आ जाएगा। ये एक आपका क्या है कि यहाँ पर बनना आपका covalent bond, polar covalent bond है ये, ठीक है ना, क्योंकि जो आपकी बॉन्ड हो रहा बन रहा है वो एक साइड में बनना है, इस ऑक्सीजन पे जा करके बॉन्ड बनना है, इसलिए पोलर है, ठीक है ना। अगर इन बिटवीन बनता तो ये आपका कहलाता नॉन पोलर, ठीक है ना। और ये जो है ये आपका क्या है, यहाँ पर आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन हो रहा है इस जगह पर। एक इनमें से डोनर का काम कर रहा है, एक एक्सेप्टर का काम कर रहा है। इन दो ऑक्सीजन में से एक आपका डोनर का काम कर रहा है, एक आपका अट्रैक्ट, एक डोनर का काम कर रहा है और एक एक्सेप्टर का काम कर रहा है, ठीक है। और तो और क्या हो रहा है कि इसमें कि आपकी इनकी दोनों की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी दोनों के पास है, ठीक है, तो ये होना बहुत ज़रूरी है। तो अब मैंने आपको हाइड्रोजन बॉन्डिंग के बारे में काफ़ी कुछ बता दिया है और बहुत आराम आराम से बताया है। अब हम देखते हैं, अब हम इसको समझते हैं कि hydrogen bond is a primarily electrostatic force of attraction between hydrogen atom. हमने देखा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हमारी कहाँ पर लग रही थी, जो हमारा डोनर था और जो हमारा हाइड्रोजन था उसके बीच में। इसके बाद क्या है कि hydrogen atom which is covalently bound to a more electronegative, ठीक है ना, जो कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा था वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव था। बात करेंगे हम कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहाँ पर हमारी सबसे हाई होती है। डोनर एटम और group and another electronegative atom wearing a lone pair of electron they hydrogen bond accept. इसमें एक चीज़ रह गया है, मैं वो आपको बता देता हूँ कि आपका ये जो डोनर होता है इस पर लोन पेयर होता है, ठीक है ना, जिसकी वजह से ये बॉन्ड को, बॉन्ड का फॉर्मेशन कर पाता है, ठीक है। तो ये बात भी आप याद रख सकते हो। आगे चलते हैं और थोड़ा और समझ लेते हैं। ये मेरे नोट्स थे बनाए हुए। हाइड्रोजन बॉन्ड के bond between two electronegative atoms, यानी कि हाइड्रोजन बॉन्ड तब बनता है जब उस दो कोई भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम हो, condition number one. And one atom must act a hydrogen donor and second must act a hydrogen acceptor. और उन दो दो एटम जो है उनमें से एक आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव होना चाहिए, दूसरा भी इलेक्ट्रोनेगेटिव होना चाहिए, मगर एक हाइड्रोजन डोनर की तरह काम करे और एक हाइड्रोजन एक्सेप्टर की तरह काम करे, ठीक है। तो क्या होता है अब इसके बाद कि मैंने आपको बता दिया कि हाइड्रोजन इंटरब्रिज की तरह काम करता है। हाइड्रोजन और डोनर जो होता है उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बॉन्ड लग, वो फोर्स लगती है, जिसकी जो परसेंटेज होती है वो नब्बे परसेंट तक होती है। जबकि जो आपका एक्सेप्टर और हाइड्रोजन होता है उसके बीच में पोलर कोवेलेंट बॉन्ड बनता है और जो उसकी परसेंटेज होती है वो टेन होती है। जो आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम है वे आपके ये F O N phone C H, ये आपके पांच एटम है, ठीक है। एफ की इलेक्ट्रोनेगेटिव निगेटिविटी फोर है, ऑक्सीजन की थ्री पॉइंट फाइव है, नाइट्रोजन की थ्री, कार्बन की टू पॉइंट फाइव, हाइड्रोजन की टू पॉइंट वन, याद रखना आप। इसके बाद मोस्ट ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपकी फ़ोन के बीच में होती है, ठीक है, फ़ोन हाइड्रोजन बीच में, और इसके बाद इधर भी आपका फ़ोन, क्योंकि यही आपके एटम हैं जिनमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, ठीक है। इसके बाद आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, ये हम वैसे तो आगे देखने वाले हैं कि आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग कब सबसे ज़्यादा मजबूत होगा।
ठीक है ना। कौन सा ऐसा एंगल है जिस पर हाइड्रोजन जो है वो मैक्सिमम स्ट्रेंथ रखता है, तो एंगल आपका 180 डिग्री होना चाहिए, एक स्ट्रेट, स्ट्रेट लाइन, ठीक है। देखेंगे हम आगे बात करेंगे। इसके बाद आपका डिटेल स्ट्रक्चर थोड़ी सी वही पुरानी स्ट्रक्चर है। एक्सेप्टर और जो आपका हाइड्रोजन होता है उसमें 10% कोवेलेंट बॉन्ड पाया जाता है। जो आपका ये मान लो ये आपका डोनर है, ठीक है ना, और ये आपका एक्सेप्टर है, तो जो, जो आपका डोनर होगा, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर हम हाइड्रोजन डोनर की बात कर रहे हैं, ये एक्सेप्टर जो है ये इलेक्ट्रॉन का है, हम बात कर रहे हैं हाइड्रोजन डोनर की। हाइड्रोजन डोनर की बात करेंगे तो जो हाइड्रोजन को डोनेट करता है उनको एसिडिक बोलते हैं, और जो हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करता है उनको बेसिक बोलते हैं, ठीक है। तो आपका जो है ये वाला अगर हाइड्रोजन डोनर की तरह काम कर रहा है इसको बोलेंगे एसिडिक, और ये हाइड्रोजन एक्सेप्टर की तरह काम कर रहा है इसको बोलेंगे बेसिक, और इस पर जो है लोन पेयर आपका पाया जाता है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है। आगे चलते हैं, अब देख लेते हैं factor deciding strength of hydrogen bond के कौन-कौन से फैक्टर होते हैं जो हाइड्रोजन बॉन्ड को की स्ट्रेंथ को डिसाइड करते हैं। नंबर वन आ जाता है angle between donor and acceptor, जो आपका, अ, डोनर और एक्सेप्टर के बीच कितना एंगल है। तो आपका जब एंगल मैक्सिमम 180 डिग्री रहेगा तब उसमें मैक्सिमम हाइड्रोजन स्ट्रेंथ होगी, ये बात याद रखना, ठीक है। इसके बाद कि nature of donor and acceptor atom किस प्रकार की होनी चाहिए, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एटम होना चाहिए। मतलब जो डोनर होता है, याद रखना, जो डोनर होता है हाइड्रोजन डोनर, वो अधिक इलेक्ट्रोनेगेटिव होना चाहिए कंपेयर टू जो दूसरा आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। यानी कि donor have more electronegative but acceptor have least electronegative. बात करेंगे आगे, अगर अभी आपके समझ में नहीं आया इस, इस पॉइंट को हम आगे देखने वाले हैं। इसके बाद डिस्टेंस, तो मैंने आपको बताया था कि, कि जितनी भी आपकी मिनिमम डिस्टेंस, डिस्टेंस रहेगी आपका बॉन्ड उतना ज़्यादा मजबूती से बनने वाला है, ठीक है। यानी कि अब देखो इस ये जो दूसरा आपका ये, ये वाला स्टेटमेंट है, इसका मतलब क्या है कि जो आपका डोनर है, मान लो ये डोनर है, तो इस, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होनी चाहिए और जो एक्सेप्टर है ये वाला, इसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी लो होनी चाहिए, तब आपका बहुत ही स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड बनने वाला है। तो आप ये बात याद रखना। अब देख लेते हैं कुछ और कि हाइड्रोजन बॉन्ड के हाइड्रोजन बॉन्ड कहाँ कहाँ बनते हैं और किसमें कितने बॉन्ड रहते हैं। तो जो आपका वाटर होता है उसमें 4 आपके हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं, वो भी मैक्सिमम। कोई कोई टीचर इसमें 2 बॉन्ड बना बताता है, बट मैं आपको बताता हूँ कि 4 कैसे होते हैं।
दो बॉन्ड तो आपके बन जाते हैं इस हाइड्रोजन से। मान लो ये कोई आपका वाटर का स्ट्रक्चर है, तो ये आपका बीच में ऑक्सीजन रखा हुआ है, ठीक है ना। अब क्या है कि आपको पता है एच टू ओ यानी दो हाइड्रोजन है एक ऑक्सीजन है, तो इस ऑक्सीजन पर आपका लोन पेयर आ जाता है, ठीक है। इस पर दो लोन पेयर आ जाते हैं जिससे आपके दो बार ऐसा ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना लेते हैं, और एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग इससे बन जाती है, एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग इससे बन जाती है, तो टोटल मिला करके आपकी चार हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है। याद रखना जो सॉलिड स्टेट होती है वाटर की, जिसको हम बर्फ़ बोल देते हैं, ठीक है, उसमें हमारे चार बॉन्ड बनते हैं, और एक प्रकार से लेटिस, जो लेटस होता है ना, उस वहाँ उस जैसी फॉर्म होती है उसकी। तो याद रखना दो बॉन्ड जो बना रहे हैं वे हाइड्रोजन एटम बना रहे हैं, जबकि दो बॉन्ड जो है वो आपके लोन पेयर बना रहे हैं। अगर लोन पेयर को काउंट ना करें तो आपके हाइड्रोजन जो, जो वाटर होता है वो दो बॉन्ड ही बना पाएगा। अगर टेम्परेचर हमारा 25 डिग्री सी हो तब क्या होगा? ये तो हमारा जीरो, जीरो डिग्री सी पर था, जब हमारा सॉलिड स्टेट में वाटर था तब हमारे, हमें पता था कि चार बॉन्ड बनने थे, ठीक है ना। अगर हमारा 25 डिग्री सी पर हुआ यानी कि लिक्विड फॉर्म में हुआ तो हमारे मिनिमम दो बॉन्ड और मैक्सिमम तीन बॉन्ड तक बन जाते हैं। वो और ज़्यादा जो उसका जो वाटर है, वाटर के अंदर क्या मिक्स है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है ना। अगर हमारा, हम किसी वाटर को, वाटर को बॉईल कर दें तब उसमें बॉन्ड कितने होंगे, तो वाटर हमारा वेपर फॉर्म में चला जाएगा, तब उसमें जीरो बॉन्ड होने वाला है। तो अब हमारे यहाँ से काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो जाते हैं कि अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि वह जो वेपर होती है, जो गैस होती है, उनमें किस प्रकार, जो आपकी वेपर, वाटर की वेपर, ठीक है ना, वाटर की वेपर, उसमें कितने हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, तो उसमें आपके जीरो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। जबकि आपका जो सॉलिड स्टेट होती है वाटर की, जिसे हम बर्फ़ बोल देते हैं, आइस बोल देते हैं, उसमें कितने आपके बॉन्ड होते हैं, तो उसमें चार हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। ये बात आप याद रख लेना। इसके बाद एक दूसरा कंपाउंड आता है जिसको बोलते हैं हाइड्राजीन। हाइड्राजीन में भी आपके चार बॉन्ड होते हैं, ठीक है। तो आप इन दोनों को याद रखना क्योंकि इन दोनों से पूछा जाता है। अदर एलिमेंट पर आपको जाने की ज़रूरत नहीं है मॉलिक्यूल पर, क्योंकि उनसे नहीं पूछा जाता है इतना, ठीक है ना। याद रखना कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, उसमें भी आपके दो हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं, ठीक है। थोड़ा आगे चलते हैं, अब देख लेते हैं कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग कितने टाइप की होती है। तो आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग दो टाइप की होती है, एक आपकी इंटरमोलिक्यूलर, एक होती है आपकी इंट्रामोलिक्यूलर। इंटरमोलिक्यूलर क्या होती है कि दो, जो दो मॉलिक्यूल के बीच, दो डिफरेंट मॉलिक्यूल के बीच में बनी हुई होती है, उसको बोल देते हैं इंटरमोलिक्यूलर।
और इंट्रामोलिकुलर क्या होती है कि किसी एक ही मॉलिक्यूल के अंदर वो बॉन्डिंग जो आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है वो रहती है, ठीक है। इंट्रा मतलब एक के अंदर और इंटर मतलब किन्हीं दो के अंदर, तो आप इस बात से समझ सकते हो। जो इंटरमोलिकुलर होता है वो वाटर, डबल स्टैंडर्ड डीएनए, ठीक है, बिटवीन टू डिफरेंट मॉलिक्यूल। आप देखते होंगे जो आपका डबल स्टैंडर्ड बॉन्डेड होता है तो आप प्यूरिन, प्यूरिन की बॉन्डिंग पिरामिडीन से होती है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड उसमें होते हैं, तो वहाँ पर इंटरमोलिकुलर बॉन्ड बनता है, ठीक है। इस बात को आप याद रखना। इसके बाद इंट्रामोलिकुलर बॉन्ड जैसे कि राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स यानी कि प्रोटीन में, थ्री टेन हेलिक्स प्रोटीन में, पाई हेलिक्स प्रोटीन में, ये सारे आपके प्रोटीन में बनते हैं। कुछ और मैंने इनके लिए डिफरेंस लिखे हैं, वे आप देख सकते हो। बट याद रखना इंपॉर्टेंट इसमें क्या था हाइड्रोजन बॉन्डिंग में कि टेन परसेंट आपका कोवेलेंट बॉन्ड बनता है और नाइनटीन यानी कि नब्बे परसेंट आपका जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बॉन्ड बनता है। इंपॉर्टेंट यही था, काफ़ी डिटेल में समझा दिया मैंने आपको, ठीक है। आप देख लेते हैं कि हाइड्रोजन की स्ट्रेंथ कहाँ पर ज़्यादा होगी। मैंने काफ़ी कुछ बता दिया है, तो आप इनको जो इनका सही ऑर्डर है उनमें अरेंज करके इनको कमेंट बॉक्स में अपना आंसर ज़रूर सेंड करना, ठीक है। तो अब इससे थोड़ा और आगे चलते हैं। तो हमारा हाइड्रोजन बॉन्ड हो गया। अब आता है आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन। ये इंट्रैक्शन है, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन जो होता है उसको हम साल्ट ब्रिज के नाम से भी जानते हैं, आयन इंट्रैक्शन के नाम से भी जानते हैं। जो हमने पिछला पढ़ा वो था आयनिक बॉन्डिंग, आयनिक बॉन्डिंग, और वो एटम के बीच में लग रहा था। जबकि जो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन होता है, साल्ट ब्रिज होता है या फिर आयन इंट्रैक्शन होता है, वो मॉलिक्यूल के बीच में लगता है। तो डिफरेंस ये है, ठीक है ना। तो आप कभी भी कंफ्यूज मत होना। अगर आपको ये बात अभी पता लगी है तो एक लाइक कर दीजिए पहले वीडियो को। तो सबसे पहले आप लाइक he कर दीजिए, क्योंकि आप बाद में कर नहीं पाते, ठीक है, क्योंकि आपका लाइक मुझे प्रोत्साहन करता है कि मैं वीडियो का कंटेंट कितना अच्छा बनाऊँ और कितनी देर तक आपको समझाऊँ। मैं किसी भी टॉपिक को आपको दो से तीन बार समझा रहा हूँ, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से समझा रहा हूँ, ठीक है। तो एक लाइक तो इसके लिए बनता ही है, तो पहले लाइक करिए। तो देखो क्या है कि electrostatic interaction comprise the attractive और repulsive interaction between charged molecule. जो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शन होता है उसमें अट्रैक्टिव और रिपल्सिव इंट्रैक्शन दोनों देखने को मिलती है।
ठीक है ना। It can be attractive and repulsive हमने देख लिया ऊपर। और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का मतलब होता है कोई भी इलेक्ट्रिकल चार्ज, यानी कि चार्ज के बेस पर डिपेंड है, यानी कि एक मॉलिक्यूल ये रहा, एक मॉलिक्यूल ये रहा, ये निगेटिव वाला है, ये पॉजिटिव वाला है, ठीक है ना। तब इनमें जाकर के जो इंटरेक्शन होगा मॉलिक्यूल में, जो चार्ज के बेस पे इंटरेक्शन होता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन। तो ये बात आपको याद रखना है, मॉलिक्यूल के बीच में चार्ज के बेस पे जो इंटरेक्शन होता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन, या फिर आपका साल्ट ब्रिज, या फिर आयनिक इंटरेक्शन, ठीक है। आयन, आयन किनको बोलते हैं? आयन बेसिकली जो चार्ज होता है उन्हीं को आयन बोलते हैं। ऋणात्मक, धनात्मक, ये आपने पढ़े होंगे, पॉजिटिव निगेटिव चार्ज, तो यही आपके आयन्स कहलाते हैं, ठीक है। इसके बाद इसका जो एग्जाम्पल है वो देखो, पेरिफेरल प्रोटीन एंड मेम्ब्रेन, जो आपकी आपने जब हम, अ, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ेंगे तब हम देखेंगे ये आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। ये ऊपर का भाग आपका कहलाता है, ये आपकी, आपको पता होगा बाई लेयर की होती है, यानी कि, अ, जो आपकी हाइड्रोफोबिक चैन है वो इसमें डबल पाई जाती है। जो आपका ये ऊपर का जो आपको सर्कल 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 दिख रहा होगा, इसको बोलते हैं हाइड्रोफिलिक रीजन। बीच में आपका हाइड्रोफोबिक रीजन होता है और फिर ये हाइड्रोफिलिक रीजन आ जाता है। हाइड्रोफोबिक मतलब हाइड्रो मतलब वाटर, फोबिक मतलब फियर यानी कि डर, ठीक है। हाइड्रोफोबिक का मतलब होता है वाटर से डरने, डरने वाला या वाटर को रिपल करने वाला। हाइड्रोफिलिक, हाइड्रो मतलब वाटर, फिलिक मतलब लव, तो वाटर से लव करने वाला, मतलब वाटर को अब वाटर को अपने पास रखने वाला, ठीक है ना। तो अब देखो, अब यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन कहाँ पर हो रहा है कि ये आपकी कोई ग्रीन कलर की प्रोटीन है, इसके अंदर और ये हाइड्रोफिलिक जो रीजन है, इन दोनों के बीच में जो इंटरेक्शन हो रहा है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन, ठीक है। समझ में आया इतना? तो आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन में भी जो है hydrophobic interaction, hydrogen interaction, electrostatic interaction, van der Waals force, ये चार प्रकार के इंटरेक्शन पाए जाते हैं। तो मैंने आपको अभी बताया कि इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन हमारा जो पेरिफेरल प्रोटीन होती है, जो प्रोटीन इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर धसी हुई होती है उसको बोलते हैं इंटरनल प्रोटीन, और जो इसके सरफेस पे होती है उसको बोलते हैं पेरिफेरल प्रोटीन। जब हम प्रोटीन पढ़ें, जब हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ेंगे तब हम डिटेल में बात करेंगे। प्लाज्मा मेम्ब्रेन को सेल मेम्ब्रेन के नाम से भी जाना जाता है, तो ये बात याद रखना। इसके बाद दूसरा एग्जाम्पल आपका आता है हिस्टोन प्रोटीन एंड डीएनए। तो आपको पता होगा डीएनए पे चार्ज कैसा, डीएनए पे चार्ज होता है आपका negative, due to phosphate, due to phosphate DNA have a negative charge, ठीक है।
और जो हिस्टोन होती है, हिस्टोन पे कैसा चार्ज होता है, हिस्टोन पे आपका पॉजिटिव चार्ज होता है। हिस्टोन भी एक मॉलिक्यूल है और डीएनए भी एक मॉलिक्यूल है, दोनों ने मिलकर के ये न्यूक्लियोसोम मॉडल है। जब हम डीएनए पढ़ेंगे, न्यूक्लिक एसिड पढ़ेंगे, तब हम न्यूक्लियोसोम मॉडल को देखेंगे आराम से। तो डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन या फिर साल्ट ब्रिज, ठीक है ना। और ये जो बॉन्ड होता है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, जो साल्ट ब्रिज या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन होता है, ये बॉन्ड आपका स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। इस बात को भी आपको याद रखना है। इसके बाद कुछ रिपल्सिव आ जाता है, जैसे डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। अब ये जो दो हमने दो ऊपर के पढ़े, ये तो आपके अट्रैक्टिव वाले थे, ठीक है ना, इनमें होया आपका अट्रैक्शन। बट अब क्या है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो होता है वो आपका रिपल्सिव, रिपल्सिव भी दिखाता है, ठीक है। अब रिपल्सन कहाँ पर होता है वो देखो, आपको पता होगा कि ये डबल स्टैंडर्ड मॉडल है। किसने दिया था? वाटसन एंड क्रिक। कब दिया था? तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन या फिर अठारह सौ तिरपन, तो उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। अब क्या होता है कि देखो ये जो आपके ये बीच में सीढ़ी टाइप की चमक रही है ना, ये यहाँ पर होता है हाइड्रोजन बॉन्ड, और ये डबल और ट्रिपल दोनों होता है। प्यूरिन पिरामिडीन में ये बॉन्ड बनता है, ठीक है ना। इसके बाद देखो अब ये तो आपका डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, बट इसके बाहर भी आपका निगेटिव चार्ज होते हैं, ठीक है। इस डीएनए के बाहर अगर आपने कभी डीएनए मॉडल पढ़ा होगा या वाटसन क्रिक का मॉडल पढ़ा होगा, तो आपने पढ़ा होगा कि इस डीएनए के बाहर आपके निगेटिव चार्ज होते हैं। तो अब इधर की साइड में भी निगेटिव चार्ज, इधर की साइड में भी निगेटिव चार्ज, तो निगेटिव निगेटिव चार्ज एक दूसरे को रिपल करेंगे, या वहाँ पर रिपल्सिव इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स या फिर इंटरेक्शन पाया जाता है आपका। तो आपको इस बात को नहीं भूलना, ठीक है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स इंटरेक्शन आई होप आपकी समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, अब देख लेते हैं फैक्टर अफेक्टिंग जो आपके इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बॉन्ड को इफेक्टिव करते हैं। तो सबसे पहला डायलैक्टिकल कांस्टेंट। तो याद रखना डायलैक्टिकल कांस्टेंट में भी आपका अगर डायलैक्टिकल कांस्टेंट बढ़ेगा तो आपका जो, अ, इंटरेक्शन है वो घटेगा, सिंपल सा हिसाब है। जबकि जो साल्ट कंसंट्रेशन है उसमें भी सेम है, अगर आप साल्ट की कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हो तो वहाँ पर भी इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन आपका घटेगा। वो क्यों, इसके लिए मैंने कोई डायग्राम नहीं रखा, क्योंकि मैं इसको डिटेल में आपको जब मैं साल्ट आउट साल्ट इन पढ़ाऊंगा प्रोटीन में तब पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। अभी आपको खाली बस ये याद रखना है कि दो फैक्टर, इसको चाहे तो आप भूल सकते हो, मैं वहीं पर बात करूँगा आपसे, ठीक है। चलिए इसके बाद थोड़ा आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन क्या होता है।
तो जैसे कि इसका नाम बता रहा हूँ और मैं काफ़ी देर से आपसे बताता हुआ आ रहा हूँ कि हाइड्रो मतलब वाटर, फोबिक मतलब फियर, यानी कि वाटर से डरने वाला, इंटरेक्शन मतलब ज्वाइंट, ठीक है ना, एक प्रकार से। तो पहले थोड़े इसके एग्जाम्पल समझो कि जो आपकी लीफ होती है, आप देखते होंगे जब ओस जो जाड़ों में या फिर बरसात में उस पर ओस गिरती है लीफ पर, तो क्या होता है कि वो ओस आपकी ज़मीन पर आ जाती है। पहले हम ये समझते थे, जब आपने भी समझा होगा कि अगर आप पौधों को पानी दे रहे हो तो आप ऊपर ऊपर पानी छिड़कते थे पौधों के, मैं भी ऐसे ही करता था। बट बाद में पता लगा कि जो पत्तियां हैं वे तो पानी लेती नहीं, क्योंकि उनमें फोबिक हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन होता है, मतलब वे उनमें जो है हाइड्रोफोबिया कंडीशन होती है। जो आपका जो प्लांट है उनको जो वाटर है वो जड़ों से प्राप्त होता है, ठीक है। तो हम पत्तियों पे कितना ही पानी डाल लें, पत्तियों के थ्रू जो आपका प्लांट है उसके अंदर वाटर नहीं जा सकता, ठीक है ना। तो ये एग्जाम्पल भी आपका हाइड्रोफोबिक का ही है। इसके बाद दूसरा एग्जाम्पल आ जाता है आपका, देखो एक गिलास है, गिलास के नीचे ये नीचे इन्होंने वाटर भर रखा है और ऊपर ऑयल है, तो ऑयल अलग हो गया और आपका वाटर अलग हो गया। तो अब इनके बीच में ऐसा क्या हुआ, अब उसको देखते हैं। तो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन क्या होता है कि the hydrophobic effect is the observed tendency of non polar substance to aggregate in an aqueous solution and exclude water molecule. The word hydrophobic literally means water fearing. तो जो हाइड्रोफोबिक है उसका मतलब होता है वाटर फियरिंग। और ये क्या करता है कि वाटर की प्रेजेंस में, याद रखना हाइड्रोफोबिक बॉन्ड आपका तब बनेगा जब उसके लिए वाटर प्रेजेंट होना चाहिए, तभी आपका हाइड्रोफोबिक इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। यानी कि वाटर के प्रेजेंस में किसी भी नॉन पोलर सब्सटेंस को, non polar substance, non polar substance क्या होते हैं, अगर सब्सटेंस में बात करूँ तो ऑयल, फैट, ठीक है, ये सब्सटेंस है। गैस में बात करोगे जैसे ओ टू, ठीक है ना, ऑक्सीजन, आप देखते होंगे वाटर में ऑक्सीजन मतलब प्लांट के थ्रू भी पाई जा रही है, इतनी नहीं पाई जाती, क्योंकि वाटर की जो ऑक्सीजन होती है वो एक नॉन पोलर है, ओ टू, ठीक है ना। तो उन्होंने कहा कि नॉन पोलर सब्सटेंस क्या करेंगे, जो नॉन पोलर सब्सटेंस होते हैं वे एग्रीगेट हो जाते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं वाटर की प्रेजेंस में, ठीक है ना। तो थोड़ा और आइए, नहीं समझ में आया तो आगे समझते हैं इसको। एक और एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लो ये कोई आपका कोई आपका यूटेंसिल है, बर्तन है, उसमें आपने वाटर भरा, ठीक है। वाटर भरने के बाद उसमें आपने क्या काम किया कि दो से तीन बूंद आपने ऑयल की गिरा दी। पहला उसमें वाटर भरा, फिर उसमें दो से तीन बूंद आपने ऑयल की गिरा दी।
ठीक है। ऑयल की गिराने के बाद आपने वे ड्रॉप जो थी वे दूर दूर गिरा दी थी, बट कुछ देर के बाद आप उसमें देखते हो, कुछ घंटों के बाद आप उसमें देखते हो कि जो वे आपकी ऑयल की ड्रॉप्स हैं वे एक जगह ज्वाइंट हो गई, इकट्ठा हो गई। ऐसा क्यों हुआ? तो इसके पीछे आती है आपकी थर्मोडायनेमिक्स। अब देखो थर्मोडायनेमिक्स मैं यहाँ पर आपको पढ़ाने वाला नहीं हूँ, केवल मैंने आपके लिए समझाने के लिए रखा था। जब थर्मोडायनेमिक्स मैं आपको पढ़ाऊँगा तभी बताऊँगा, बट थोड़ा सा बता देता हूँ। चलो देखो, जब हमने अलग-अलग इसमें, अ, जो ऑयल की ड्रॉप थी उनको डाला तो क्या हुआ कि जो हमारी एनर-, एंथैल्पी थी, एंथैल्पी निगेटिव पहुंच गई, ठीक है ना। एंथैल्पी क्या होती है बात करेंगे बाद में, या फिर मैं इसको आपको पूरा बाद में ही पढ़ाने वाला हूँ, क्योंकि देखो जब तक आपको नहीं पता, हो सकता है कि आप कुछ को पता हो कुछ को नहीं पता, ठीक है ना। तो इस एग्जाम्पल को मैं वहीं पर लेकर के आपका चलूँगा। केवल बस आपको ये याद रखना है कि आपने देखा होगा कि आपके अगर आस पड़ोस में कोई तालाब होगा, ठीक है ना, आप उसमें कोई भी नॉन हाइड्रोफोबिक यानी कि पन्नी वगैरह डाल दो तो आप कुछ समय के बाद देखते हो कि जो पन्नी वगैरह है वे एक कोने में जाके, एक साइड में जाके इकट्ठा हो गई। क्यों? ड्यू टू हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन। यानी कि हाइड्रोफोबिक, आप समझो कि जो हमारा हाइड्रोफोबिक बॉन्ड होता है वो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन हमारा कब देखने को मिलता है? हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन हमारा दो नॉन पोलर एटम के बीच में देखने को मिलता है, बट कंडीशन ये है उसके लिए वाटर का होना बहुत ज़रूरी है। अगर वाटर नहीं तो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन नहीं हो सकता, अगर वाटर नहीं तो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन नहीं हो सकता। एक्वास सॉल्यूशन बहुत ज़रूरी है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपके हाइड्रोजन बॉन्ड थे, आपने तो कोई भी दो ऐसे non polar, non polar substance डालें, कुछ समय के बाद ये दो नॉन पोलर सब्सटेंस जो है ये आपस में मिल गए। अब ये मिलते कैसे हैं, तो फिर थर्मोडायनेमिक्स तो थोड़ा सा समझ ही लो कि देखो जब ये अलग-अलग थे ना तो जो मीडियम था वो नॉन स्पॉन्टेनियस था, यानी कि इसमें एनर्जी ज़्यादा लग रही थी। बट ये जब दो पास पास में आ गए ना तो इसमें अब एनर्जी कम लग रही है। क्यों? क्योंकि देखो भाई वाटर जो था, वाटर जब इसके चारों तरफ ये क्लाउड, ये मान लो वाटर की, अ, अ, आपकी स्ट्रक्चर है, तो इसके चारों तरफ से बॉन्ड का फॉर्मेशन करना पड़ रहा है, ठीक है ना। अब इसके, इसके लिए अलग से इसके चारों तरफ ये एक शील्ड बना रहा है, ठीक है ना, और इस ड्रॉप के लिए दूसरी शील्ड बना रहा है, कोई तीसरी ड्रॉप होगी उसके लिए अलग से शील्ड बनाएगा, ये शील्ड मतलब घेराव, ठीक है। बट क्या होगा अगर ये इन सबको एक जगह मिला दें, इन सबको एक जगह मिला दें तो इसे उस पे ही खाली उस, उसको, उसको, उसको ही कवर करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पर बॉन्डिंग ज़्यादा हो रही थी, यहाँ पर बॉन्डिंग थोड़ी कम हो रही है जब ये बीच में आ गया। तो ये प्रोसेस, ये वाला, ये, ये जो दोनों प्रोसेस चमक रहा है ये आपको स्पॉन्टेनियस है, यहाँ पर कोई एनर्जी नहीं लग रही, ठीक है ना। अब देखो शील्डिंग तो हो रही है मगर इसको अब कम इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, तो ये हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन है। हाइड्रोफोबिक में आपका इतना कुछ नहीं पूछा जाता, बस हाइड्रोफोबिक में खाली ये पूछा जाता है कि हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन के लिए वाटर होना ज़रूरी है या फिर नहीं। तो हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन के लिए वाटर का होना बहुत ज़रूरी है, दैट्स ऑल, ठीक है। आगे चलते हैं और थोड़ा और देख लेते हैं factor affecting on hydrophobic interaction. Hydrophobic interaction कब आपका डिस्टर्ब होता है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो आपका फैक्टर आ जाता है वो आ जाता है टेम्परेचर। टेम्परेचर में केवल और केवल हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन ऐसा होता है जिसमें आपको बेल कर्व डायग्राम देखने को मिलता है, यानी कि जो हाइड्रोफोबिक रीजन होता है अगर उस उसमें हम कम टेम्परेचर दें तब भी काम नहीं करते हैं और ज़्यादा टेम्परेचर दे दें तब भी काम नहीं करता। एग्जाम्पल से समझो कि आपको कोई आइस लेक है, ठीक है, यानी कि बर्फ़ की कोई नदी है। अब जब उसमें आप पन्नियाँ डालोगे तो क्या वे पन्नियाँ अपने आप इकट्ठा हो जाएंगी? नहीं हो सकती, क्योंकि वहाँ पर टेम्परेचर कम है। अगर वही लिक्विड फॉर्म में हो, टेम्परेचर जहाँ पर आपका 25, ठीक है, 25, 20, 25 टू 50, ठीक है, तो वहाँ पर वे, वहाँ पर बॉन्ड काम करेगा, वहाँ पर जो आपने कचरा डाला है वो एक साइड में जा कर के इकट्ठा हो जाएगा, लेकिन बर्फ़ में ऐसा नहीं हो पाएगा। तो हाइड्रोफोबिक ही एक ऐसा इंटरेक्शन है जहाँ पर आपका बेल कर्व डायग्राम आता है, जबकि जितने और आपके इंटरेक्शन है उसमें ये डिक्रीजिंग ऑर्डर वाला, यानी कि टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे तो आपकी जो बॉन्डिंग है वो ब्रेक होती जाएगी, जो बॉन्डिंग है वो वो डिस्टर्ब होती जाएगी, ठीक है ना। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसके बाद चैन लेंथ, चैन लेंथ में क्या होता है कि जो आपके हाइड्रोफोबिक सब्सटेंस होते हैं, यानी कि आपके फैट हो गया, ऑयल हो गया, उसमें कार्बन की चैन जितनी ज़्यादा लंबी, उसमें कार्बन की चैन जितनी ज़्यादा लंबी, आपका हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन उतना ज़्यादा होने वाला है। तीसरी बात याद रखना कि लीनियर हो या फिर ब्रांच, तो जो लीनियर होता है, लीनियरिटी में आपकी मोर हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन होता है। कोई भी दो स्ट्रक्चर है हाइड्रोफोबिक की, एक ब्रांच है एक लीनियर है, तो बॉन्ड कहाँ पर जा-, मतलब जो आपका हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन वो आपको कहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेगा, जो आपकी लीनियर वाली आपके हाइड्रोफोबिक या फिर नॉन पोलर सब्सटेंस हो उसमें ज़्यादा मिलेगा। इंपॉर्टेंट है ये, तभी मैंने यहाँ पर रखा है। अगर समझ में नहीं आ रहा आप कमेंट करना, ठीक है, मैं दोबारा बनाऊंगा, दोबारा इस पर वीडियो बनाऊंगा तब आपको समझाऊंगा, लेकिन ये आपको समझना है अगर आपको 4 नंबर पक्के करने हैं तो, ठीक है।
तो इसके बाद आता है एलिफेटिक एंड एरोमेटिक। आपको पता होगा एलिफेटिक भी एक चैन लाइक स्ट्रक्चर होती है और एटोमेटिक सॉरी एरोमेटिक में आपका क्या होता है, एक केव लाइक स्ट्रक्चर होती है, सर्कल लाइक स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। जितनी भी आपकी बेंजीन होती है एरोमेटिक स्ट्रक्चर बनाती है, जबकि जो आपकी चैन लाइक होती है वो एलिफेटिक स्ट्रक्चर बनाती है। तो जो एलिफेटिक होती है, मैंने बताया अभी लीनियर या फिर एलिफेटिक आपकी मोर हाइड्रोफोबिसिटी शो करती है, ठीक है ना। Aliphatic have more hydrophobic interaction. तो ये चारों फैक्टर आपको याद रखने हैं हाइड्रोफोबिक के, क्योंकि इन चारों में से सी एस आई आर में से पिछले साल पूछा जा चुका है। जो आपके पिछले क्वेश्चन है वे आपके इसी में से बनने वाले हैं। जो ये बात याद रख लेगा, जब मैं इसके बाद मेरी क्वेश्चन आंसर की क्लास होने वाली है जिसमें मैं केमिकल बॉन्डिंग के डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन लाने वाला हूँ, ठीक है ना। तो आप ही सॉल्व करोगे और सॉल्व वे ही कर पाएगा जो लेक्चर को बड़े ध्यान से सुनना है। एक बार समझ में नहीं आ रहा, दो बार समझो, क्योंकि देखो यार इस बार मुझे ऐसे स्टूडेंट चाहिए जो C S I R NET life science को केवल ब्रेक ही नहीं उसमें अच्छी रैंक ला सके। मुझे रैंकर चाहिए। मैं मेहनत कर रहा हूँ, आप भी मेरे साथ मेहनत करिए। अगर आप मेहनत कर रहे हैं ना, व्हाट्सअप मैसेज करिए, आपके डाउट में अगर वैसा नहीं हुआ तो मैं फ़ोन पे सॉल्व करूँगा। अगर मैं कमेंट में आपको जवाब नहीं दे पाया तो मैं आपके डाउट फ़ोन पे सॉल्व करूँगा, आप मुझे कॉल कर सकते हो। बट मुझे एक सी एस आई आर रैंकर चाहिए। अगर जब मैं इसके बाद जो एग्ज़ाम होगा वहाँ पर मैं आपके साथ इंटरव्यू करना चाहता हूँ, आप में से कोई सा भी हो सकता है वो। तो आप डेडिकेटेड रखें अपने पढ़ाई के लिए। अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता आप मुझे कॉल करिए एनी टाइम। अगर मैं वीडियो लेक्चर नहीं रिकॉर्ड कर रहा हूँ या फिर नहीं पढ़ा रहा हूँ तो मैं हंड्रेड परसेंट आपकी कॉल उठाऊंगा और आपके जवाब, जो आपका सवाल होगा उसका जवाब दूंगा, ठीक है। लेकिन पढ़ने वाला चाहिए मुझे यहाँ पर। अगर आप नहीं पढ़ना चाहते, नहीं सी एस आई क्रैक करना, क्रैक करना चाहते हैं, छोड़ो यार, मत देखो वीडियो को, यहीं पर ड्रॉप करो, अनसब्सक्राइब करो और आगे जाओ। क्योंकि देखो ऐसा मैं ये पैसों के लिए नहीं कमा रहा, पढ़ा रहा, ठीक है ना, और ना ही मुझे मतलब ये है कि, कि यूट्यूब से मेरी कमाई होने वाली है। कितने, कितने व्यूज आते हैं, हंड्रेड टू हंड्रेड व्यूज, ठीक है ना। लेकिन मुझे जेन्युइन चाहिए, जेन्युइन जो C S I R NET life science में अच्छी रैंक ला सके। अगर आप हैं तो ये आप लेक्चर को देखें, वरना यहीं पर ड्रॉप करें और यहीं पर अनसब्सक्राइब करें चैनल को और जा सकते हो।
ठीक है। तो आपको अगर पढ़ना है तो रेगुलरिटी रखो आप। आगे बढ़ते हैं और अब चलते हैं हम अपना वंडरवाल इंटरेक्शन पे। देखो वंडरवाल इंटरेक्शन क्या होता है, वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है आपकी, ठीक है। सबसे वीक इंटरेक्शन जो होता है वो वंडरवाल इंटरेक्शन में होता है। क्या होता है, जब दो मॉलिक्यूल आपस में एक जगह पर होते हैं, मान लो ये दो मॉलिक्यूल है आपके, ठीक है ना, तो अब वंडरवाल फोर्स, एक बात और याद रखना, जो आपकी वंडरवाल फोर्स होती है वो पांच प्रकार की होती है। हमें यहाँ पर पांच प्रकार नहीं पढ़ना है, हमें नॉर्मल देखा के देखना है कि वंडरवाल फोर्स एक्चुअली होती क्या है, ठीक है। तो देखो क्या होता है कि जब दो मॉलिक्यूल होते हैं उनमें आपस में जब वीक इंटरेक्शन होता है, वो वीक इंटरेक्शन क्यों कैसा हो सकता है, वो आयनिक डायपोल डायपोल हो सकता है, डायपोल डायपोल हो सकता है, लंदन डिस्पर्सन हो सकता है, ठीक है ना। डिस्टेंस डिपेंडेंट इंटरेक्शन के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो पढ़ लेते हैं पहले थोड़ा सा कि the van der Waals force is a distance dependent interaction between atom और मॉलिक्यूल। मोस्टली आपके मॉलिक्यूल के बीच में वंडरवाल इंटरेक्शन पाया जाता है, ठीक है। और ये कैसा, ये वीक बॉन्ड होता है, नॉन स्पेसिफिक होता है और मोस्ट सेंसिटिव टू डिस्टेंस, यानी कि डिस्टेंस के बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। अगर ज़्यादा दूर चला गया तो भी आपका वंडरवाल इंटरेक्शन खत्म, और ज़्यादा ही पास में आ गया तो भी आपका वंडरवाल इंटरेक्शन खत्म। डिस्टेंस के डिपेंडेंट होता है, ठीक है। Increase with size of atom, हम जितना एटम का साइज बढ़ाते जाएंगे वंडरवाल इंटरेक्शन उतना ज़्यादा बढ़ता हुआ चला जाएगा, ठीक है ना। अब देखो ये एक एग्जाम्पल है डायपोल डायपोल का। डायपोल डायपोल क्यों कि देखो पहले क्या था कि ये आपका कोई भी एटम है, एटम के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो आपको पता होगा कि इसके चारों ओर राउंड यानी घूमते रहते हैं। अब हुआ क्या कि दो आपके एटम पास में आए या फिर दो मॉलिक्यूल पास में आए, अब इलेक्ट्रॉन घूम रहे थे, राउंड होते हैं, तो एक समय ऐसा हुआ जैसे ये घूम रहे थे तो एक समय ऐसा हुआ कि एक का जो निगेटिव चार्ज था वो इस साइड में, पॉजिटिव चार्ज इस साइड में, और दूसरे वाले का निगेटिव साइड जो निगेटिव चार्ज था वो इस साइड में और पॉजिटिव चार्ज इस साइड में। तो जब ये कंडीशन आपकी बन जाती है, यानी कि इस इस पोल पे ये पॉजिटिव चार्ज, इस पोल पे ये निगेटिव चार्ज आ जाता है, तो इसमें जो इंटरेक्शन होता है उसको बोलते हैं डायपोल डायपोल इंटरेक्शन, ठीक है। और ये एक प्रकार का वंडरवाल इंटरेक्शन होता है। तो आपको इस बात को नहीं पूछना भूलना है।
ठीक है। अब ये इंड्यूस भी हो सकता है, यानी कि किसी फोर्स के द्वारा करवाया जा सकता है, या फिर अनइंड्यूस हो सकता है। तो आपको वो ज़्यादा नहीं देखना, उसमें ज़्यादा नहीं जाना, खाली बस आपको दो चार बात याद रखनी है कि वंडरवाल इंटरेक्शन जो होता है वीक होता है नेचर में, डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है, ठीक है ना, दो बात ये होगी, और नॉन स्पेसिफिक होता है। नॉन स्पेसिफिक का क्या मतलब है यहाँ पर कि आपका जो है कि आप कंफर्म नहीं कह सकते कि हाँ भाई यहाँ पर आपका वंडरवाल फोर्स लग रहा है, आप एक अनुमान लगा सकते हो, ठीक है ना। तो केवल तीन ही बात आपकी इसमें घुमा फिरा करके एग्जामिनर पूछता है, यहाँ से जो थियरी सब पूछता है। अब इसके थोड़ा सा देखो आगे चलते हैं। अब आता है वंडरवाल जो हमारा इंसुलेशन है, यानी कि जो अट्रैक्शन है, इसमें क्या होता है। तो ये दो जो कमेंट मैंने लिखे हैं ये इंपॉर्टेंट है, दो लाइनें इंपॉर्टेंट है, आप लाइन को बाद में पढ़ना, पहले समझो। वंडरवाल में आपका अट्रैक्शन भी हो रहा है, वंडरवाल में आपका रिपल्सन भी हो रहा है। अगर अट्रैक्शन हो रहा है और अगर वो अट्रैक्शन बाय चांस, ये देखो ये अट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है ना, अगर ये अट्रैक्ट से थोड़े से भी दूर हुए तो ये वन बाई सिक्स से डिक्रीज होने वाले हैं, ठीक है ना। जो इनकी स्ट्रेंथ है वो वन बाई सिक्स से डिक्रीज होने वाली है, ठीक है। और जैसे ही इनके में जो है अगर दूरी जो है वो थोड़ी सी भी अगर अट्रैक्टिव, मतलब थोड़े से भी, जैसे पहले अट्रैक्ट थे, ये पहले अट्रैक्ट थे इस प्रकार से, अगर इतनी सी भी इनमें कमी आ गई ना इनकी जो डिस्टेंस है, तो वन बाई सिक्स की डिफरेंस से ये दूर हट जाएंगे बहुत जल्दी से। और अगर इंट्रैक्शन हो रहा था और इस प्रकार से अगर इंट्रैक्शन हो रहा है और ये थोड़े से भी अगर इनमें इंट्रैक्शन इस प्रकार से चला गया ना, यानी कि ज़्यादा ही अट्रैक्टिव हो गए, तो क्या होगा, तो भी ये जब इनमें डिक्रीजिंग होगी, यानी कि जब बॉन्ड हटेगा तो वो वन बाई ट्वेल्थ की स्पीड से हटेगा। नहीं समझे दोबारा समझो, देखो एक बार थोड़ा पहले पढ़ लो तब और ज़्यादा समझ में आएगा कि if two atom are taken away from van der Waals constant distance dipole, तो वंडरवाल कॉन्स्टेंट डिस्टेंस किसको बोलते हैं कि आपका देखो ये जो दो बॉन्ड बने हैं ना, इनके बीच की जो दूरी है, इनके बीच की जो दूरी है उसको बोला गया वंडरवाल कॉन्स्टेंट डिस्टेंस, ठीक है ना। तो dipole dipole interaction increase by factor, sorry in decrease by factor one by R की पावर सिक्स, ठीक है ना। यानी कि जो डिस्टेंस है वो आर वो आपकी वन बाई सिक्स से घटने वाली है। अगर जो आपका रिपल, अगर थोड़े से भी दूर गए, जो आपका अट्रैक्शन हो रहा था इससे थोड़े से भी दूर गए तो आपकी वन बाई सिक्स से एकदम हट जाएगी, ठीक है ना, वो डिस्टेंस बहुत दूर चली जाएगी, इसलिए वीक है। अगर अच्छा आपका जो अगर दूसरा कहने का मतलब क्या, जब आपका ये क्लोजर थे यानी जब बॉन्ड बना रहे थे, अगर ये ज़्यादा क्लोज आ गया ना इस प्रकार से, एक से एक के ऊपर एक हो गया, ठीक है ना। तो एक फिर भी हटने फिर होगा इनमें रिपल्सन इस प्रकार से। और ये जब, जब इसमें रिपल्सन होता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन सेल रिपल्सन। अगर हमारे यहाँ पर याद रखना दो, दो, दो टर्म है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन, ठीक है ना, यानी कि ये हमारा अट्रैक्टिव कब है, और यहाँ पर क्या है कि इलेक्ट्रॉन सेल रिपल्सन, जो रिपल्सन हो रहा है वो वन बाई आर की पावर ट्वेल्थ यानी कि वन बाई ट्वेल्थ से होगा, जबकि जो डायपोल डायपोल इंटरेक्शन डिक्रीज हो रहा है वो वन अपॉन आर की पावर सिक्स से होगा। एक बार और समझो तिवारा, ठीक है ना, ये लास्ट बार है और समझ लेना इसमें, ठीक है। यानी कि अगर देखो, अगर आपका डायपोल डायपोल इंटरेक्शन हो रहा है, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन हो रहा है, वो जो डिक्रीज होगा वो one pi one by R की पावर सिक्स, यानी कि जो डिस्टेंस है वो वन बाई सिक्स से घट जाएगी, ठीक है ना। डायपोल डायपोल इंटरेक्शन डिक्रीज जब होगा तो, यानी कि अगर वे जो थोड़े से भी दूर गए तो वहाँ पर डिक्रीजिंग होनी है, उस अट्रैक्शन में प्रॉब्लम आई तो। इसके बाद अगर वे थोड़े से भी पास में ज़्यादा पास आ गए तो वहाँ पर होगा आपका इलेक्ट्रॉन सेल रिपल्सन, और वो होना वन बाई ट्वेल्व से। तो आपको ये दो बात याद रखनी है, नहीं आई और देखना एक बार और लेक्चर दोबारा देखना, दोबारा देखना और इनको पढ़ने की कोशिश करना। आपको बस खाली ये दो ही चीज़ समझनी थी इसमें, बाकी और कुछ नहीं था। तो I hope guys आपके समझ में वंडरवाल फोर्स आया होगा। अब एक प्रकार से ओवरव्यू देख लेते हैं सब चीज़ का। हमने आयनिक बॉन्ड पढ़ा, मेटेलिक पढ़ा, कोवेलेंट पढ़ा, पोलर कोवेलेंट पढ़ा, पोल, अनइक्वल पोलर पढ़ा, ठीक है। इन सब बॉन्ड में खासियत क्या है, मतलब सेम जो हमारे कैरेक्टर था वो क्या है कि hold atom together to form molecule, यानी कि हमारी केमिकल बॉन्डिंग इन सब में लगी, ठीक है ना। मेटल में हमारा मेटल मेटल के बीच में बना, इलेक्ट्रॉन सीधे का, आयनिक में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हुआ। पोलर में जो था हमारा कोवेलेंट पोलर जो था उसमें किसी एक पोल पर हमारा इंटरेक्शन हुआ, यानी कि अनइक्वल शेयरिंग हुई। कोवेलेंट जो हमारा कोवेलेंट है उसमें हमारी शेयरिंग हुई, ठीक है। तो मैंने अब आपको जो केमिकल बॉन्डिंग होती है, जितनी भी आपकी बॉन्डिंग काम में आती है, वो सारी की सारी बॉन्डिंग मैंने आपको पढ़ा दी है, ठीक है। biochemistry के लिए जितना ज़रूरी था वो मैंने आपको सब पढ़ा दिया है, ठीक है। दो लेक्चर इसके आपके बने। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है केमिकल बॉन्डिंग के जो आपके क्वेश्चन जितने भी csirnet में आए हुए हैं वे सब मैं आपके लिए लेकर के आने वाला हूँ। तो गेट रेडी, ठीक है। तो उसके लिए आपको प्रिपेयर्ड होकर आना है, रिकॉल रिवीजन करके आनी है, जिससे आप किसी भी क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर लें। कुछ कॉन्सेप्ट आपके ऐसे हैं इसमें से एक दो कॉन्सेप्ट हैं जो मैं जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो तभी भी आपके समझ में आने वाले हैं, तो वो भी आपके लिए देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। तो आपका जो आने वाला एग्जाम है csirnet का, उसमें से इसमें एक क्वेश्चन जो केमिकल बॉन्डिंग है, एक क्वेश्चन आपका पक्का है। तो गाइज आपको केवल इतना करना है, देखो यार जितने बच्चे अगर और जुड़ सकें तो उनको शेयर करो, ठीक है। जो भी आपके दोस्त हों उनको बताओ कि ऐसा ऐसा है, क्योंकि देखो जितने बच्चे ज़्यादा होंगे मेरे ऊपर उतनी ज़्यादा जिम्मेदारी आएंगी, और जब इंसान के ऊपर जिम्मेदारी आती है तब वो अपनी रात काली कर देता है, रात दिन मतलब सब। इस लेक्चर के लिए मैंने 3 से 4 बुक पढ़ी हैं, ठीक है ना। 3 से 4 बुक पढ़ने के बाद, अपना और भी जगह से पढ़ने के बाद, तब मैंने इसको कंपाइल करके ये आपके लिए नोट्स बनाए थे, ठीक है ना। और इसकी एक एक स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से मिलने वाली है, जिसका नाम है vstar Education. Telegram channel का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है ना। इसी के साथ साथ guys tata and bye bye, अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का।